Placenta previa क्या होता है? प्लेसेंटा प्रीविया में या तो प्लेसेंटा बच्चेदानी के मुंह को पूरा कवर करता है या फिर बच्चेदानी के नीचे वाले हिस्से में होता है। प्लेसेंटा प्रीविया लगभग 200 में से एक प्रेग्नेंट वुमेन को थर्ड ट्राइमेस्टर में अफेक्ट करता है। अब प्लेसेंटा प्रीविया किन लोगों में ज़्यादा कॉमन होता है? जिन लोगों में पहला बच्चा सिजेरियन यानी कि ऑपरेशन से हुआ हो उसमें ये ज़्यादा कॉमन होता है। साथ ही में जिसका पहले एक से ज़्यादा बच्चा हो उसमें भी ये ज़्यादा कॉमन होता है, या फिर इस pregnancy में आपके जुड़वा बच्चे हो या फिर 3 बच्चे हो पेट में उस कंडीशन में, या फिर आपके पहले यूट्रस पे कोई सर्जरी हुई हो, तो इन सब कंडीशंस में प्लेसेंटा प्रीविया कॉमन होता है।